तो चलो आज आपको हमारे इस आलीशान घर का टूर करवाते हैं, जो कि 1.5 सीआर में बना हुआ है। अब आप बोलोगे कि ये आलीशान हुआ कैसे, ये तो बना ही नहीं है। रुको यार, चलो तो अंदर पहले, फिर आपको पता चलेगा कि ये कैसा बनने वाला है। नीचे नहीं जाना है, हमें जाना है ऊपर, जो कि मेरा और मुकुल का रूम बन रहा है। और यहाँ जाने से पहले हमारे पेज को फॉलो कर लो ऐसे और भी वीडियोज़ देखने के लिए। चलते सबसे पहले स्टेयर्स से ऊपर, और स्टेयर्स से ऊपर आते ही आपको मिलेगा एक वॉल जो कि बहुत ही प्यारा बन रहा है। यहाँ पे एक ओपन विंडो रहेगा और साइड में हमारा डोर रहेगा। ये जो वॉल बन रहा है ना, इसके सामने मैं बनाने वाली हूँ अपने रील्स। और कुछ लोग कमेंट में बोलते हैं कि मुकुल के घर पे रहते हो, मुकुल के पैसे पे ऐश करते हो, तो मैं उनको बताना चाहती हूँ कि हम दोनों ने मिल के ये घर बनाया है। हम दोनों साथ मिल के काम करते हैं, हमारे बीच में कुछ भी तेरा मेरा नहीं है, सारी चीज़ें हम दोनों का है। तो हम साथ में मिल के ही काम किए और साथ में मिल के आगे बढ़े हैं। इस तरफ से जाना है टेरेस पे, जहाँ पे हम अपने लिए एक जिम बना रहे हैं। तो सबसे पहले आपको दिखाते हैं हमारा लग्जूरियस रूम, जो कि 1500 स्क्वायर फीट में बना है। तो सबसे फर्स्ट आपको मिल जाएगा लॉबी, जिसमें सारे चीज़ें इटालियन लगे हुए हैं, जो कि बहुत ज़्यादा कॉस्टली है। इसके वॉल्स, इसके टाइल्स, इसके सारी चीज़ें इटालियन है। और यहाँ पे लगने वाले एल शेप के सोफ़ा। यहाँ लेफ्ट साइड पे एक और कुछ डिज़ाइन बना हुआ था, यहाँ पे रहेगा कोई काउच। एंड सामने चलते ही सबसे पहले दिखता है वॉल, जो कि है टीवी का वॉल, जो कि बहुत ही प्यारा बनने वाला है। साइड में कुछ तो ग्रोविंग्स होने वाला है और यहाँ पे हमारा लगने वाला है फुल साइज़ का टीवी। ये सबसे फेवरेट जगह है मेरा, क्योंकि ये है वार्डरोब, जो कि मेरे कपड़े रखने का है और ये पूरा मेरे लिए बनाया गया है। मुकुल ना मेरे से इतना ज़्यादा परेशान हो गया कि उसने ना पूरा वॉल भर के कबर्ड बना दिया है मेरे लिए, पूरा क्लोजेट मेरा है। वार्डरोब के दोनों ही साइड ड्रॉयर्स भी है और जो खाली स्पेस है उसमें मैं बैग्स रखने वाली हूँ और जो नीचे स्पेस है ना, इसमें मैं अपने लगेज रखने वाली हूँ। तो अब चलते हैं सबसे मेन जगह पे, जो कि हमारा लग्जूरियस रूम, जो कि बहुत ही बड़ा बन रहा है, बहुत ही ग्रैंड बनने वाला है, बहुत ज़्यादा पैसे खर्च हो रहे हैं इसमें। तो ये हमारा बेड है और पीछे जो है ना ये वॉल इतना लग्जूरियस बना रहे हैं ना हम ऊपर के फ्लोर को कि यार क्या ही बताए, जब देखेंगे तो ना मज़ा ही आ जाएगा। सेंटर पे यहाँ पे लगने वाला है एसी, इसके आगे मैं बनाने वाली हूँ रील्स, जो कि बहुत ही प्यारे लगेंगे। और जस्ट सामने है टीवी यूनिट, इसमें हम लगवाने वाले ओलेड डिस्प्ले का टीवी, जो कि फुल थिएटर वाला वाइब देगा। और यहाँ पे मैं बैठ गई और मेरा कपड़ा गंदा हो गया यार, छी क्या हो गया, नया कपड़ा पहना था मैंने अभी अभी। तो अभी आते हैं मेरे फेवरेट एरिया पे, जो कि है ड्रेसिंग एरिया, जो कि बहुत ही प्यारा बनने वाला है। यहाँ पे फुल मिरर का वर्क होगा और ये जो ड्रॉयर्स है बहुत ही अच्छे हैं। अंदर मैंने एक सीक्रेट ड्रॉयर भी रखा है जिसके अंदर मैं सीक्रेट चीज़ें रखूंगी। तो अभी चलते हैं मुकुल का फेवरेट एरिया, जो कि है बार एरिया। हम पीते नहीं है, लेकिन यहाँ पे हम जूस सजा के रखने वाले। हाँ, लेकिन हम जब फॉरेन ट्रिप्स में जाएंगे ना तो वहाँ से एक एक बॉटल ला के यहाँ पे सजाएंगे ज़रूर। हमारे काफ़ी सारे रील शूट में ना ऐसे लोकेशंस चाहिए रहता है, लेकिन हम कोई रेस्टोरेंट में जाते नहीं है, कोई बार में जाते नहीं है शूट करने के लिए, तो हमारे खुद के घर पे रहेगा ना तो हम इजीली शूट भी कर सकते हैं। और सबको पता है कि मुकुल कितना ज़्यादा ना जूस लवर है, इसलिए ना वहाँ पे हम जूस बनाने वाले हैं और किसी को पता भी नहीं लगने वाला है। अब है सबसे ब्यूटीफुल प्लेस जो कि है हमारा बाथरूम। तो चलो आपको हमारी बाथरूम की टूर करवाते हैं। ये इतना बड़ा है ना कि हम जिस रूम पे अभी रहते हैं ना, ये उससे भी बड़ा है और ये इतना एक्सपेंसिव है ना। यहाँ पे लगने वाला है जकूजी जो लाके रखा हुआ है और उसके जस्ट ऊपर है सनरूफ। हम सनरूफ वाला बाथरूम बनवाए हैं जो अपने आप रिमोट से ऑफ भी होगा और ऑन भी होगा। यहाँ पे मैं सारे सामान रखूंगी अपने और यहाँ पे एक लगने वाला है टीवी। यार जो जकूजी है ना वही दो ढाई लाख के आए हैं और ये जो शावर एरिया है ना, इसमें जो शावर प्लेट लगने वाला है वो भी डेढ़ दो लाख का है। यहाँ पे रहेगा हमारा बेसिंग जो कि बहुत ही प्यारा बनने वाला है, मिरर वर्क। और यहाँ पे मेरे को चोट लग गई, जकूजी यहाँ पे रखा हुआ है और इसी में पता नहीं क्या था, लग गया मेरे को। ये है एक और क्लोजेट। यार गाइज हमारे घर पे हम ना ऐसे नहीं चाहते कि कपड़े कहीं पड़े रहे, पूरा सजाया हुआ रहे। और मैं बोल रही हूँ कि ये भी पूरा मेरा है। ये जो है ना एक एरिया, ये सिर्फ मुकुल का है क्योंकि उसको लगते ही नहीं ये सारे कपड़े मेरे को ही लगते हैं। तो ये भी एक क्लोजेट बनने वाला है जो कि बहुत ही प्यारा बनेगा। तो अभी चलते हैं सामने में जो कि अभी अभी हमने बनवाया है ये बालकनी। पहले ये नहीं बना हुआ था लेकिन अभी अभी हमने इसको भी बनवा लिया है साइड से। ये जो डोर रहेगा ना इसमें पूरा ग्लास का वर्क रहेगा, बहुत ही प्यारा सा, लेकिन हाँ सेफ्टी के साथ करेंगे हम। और उसके जस्ट बाजू में एक विंडो रहेगा जो कि आर्टिफिशियल रहेगा। पूरे घर पे सीसीटीवी कैमरा भी लग रहा है तो कुछ प्रॉब्लम नहीं होगा। और सामने में हमें ना फ्रंट व्यू जो है बालकनी से मिल जाता है रूम का, बहुत ही प्यारा लगेगा। तो हमारा घर यहीं पे कंप्लीट होता है। आपको सबसे बेस्ट पार्ट कौन सा लगा मुझे कमेंट करके बताओ। हमारा जो ग्राउंड फ्लोर है उसका भी अगर home tour चाहिए तो मुझे कमेंट में बताओ।